आज हम बातचीत करेंगे crisil रेटिंग्स के मैनेजमेंट से और ये समझने की कोशिश करेंगे कि फार्मा सेक्टर में क्या चल रहा है। उनकी एक ताज़ा रिपोर्ट है, उनके मुताबिक सेक्टर करीब 8 से 10 परसेंट की ग्रोथ का अनुमान लगाया जा रहा है। एक्सपोर्ट और घरेलू फ्रंट पर फार्मा क्षेत्र के लिए क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ और चैलेंजेस हो सकते हैं, इन सब पर डिटेल में बातचीत करेंगे crisil के सीनियर डायरेक्टर अनुज सेठी से। अनुज सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका सीएनबीसी आवाज़ पर।
नमस्कार।
आ, मैं जी मैं रिपोर्ट पढ़ रहा था सर, बड़ी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट है और ये एक ऐसा सेक्टर है जो आ, पिछले काफ़ी समय से अब ग्रोथ दिखा रहा है। तो बेसिक आपके जो फाइंडिंग्स हैं वो हम लोगों को समझाइए, दर्शकों को।
देखिए, पिछले साल जो गया वहाँ पर हमने 10% ग्रोथ देखी थी। इस साल हम हमारा ये अनुमान है कि 8 से 10% ग्रोथ होगा और ये लार्जली एक्सपोर्ट ड्रिवन होगा। एक्सपोर्ट करीबन तिरपन परसेंट रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन करते हैं और बाकी फोर्टी सेवन परसेंट डोमेस्टिक से आता है। सो हमारा अनुमान है कि एक्सपोर्ट ग्रोथ 10 से 12% होगा इस साल। लार्जली दो रीजन है, यूएस एंड यूरोप में दोनों जो करीबन 50% हमारे एक्सपोर्ट्स हैं, ज़्यादातर यूएस और यूरोप को ही जाते हैं और दोनों जगह ड्रग शॉर्टेजेस हैं। दूसरी बात यह है कि दोनों देश इंक्रीजिंगली चाइना से दूर हट रहे हैं और वो अपॉर्चुनिटीज इंडिया को आ रहे हैं। तीसरी बात हम ये भी देख रहे हैं कि यूएस में जो जेनरिक्स मार्केट था, जो सबसे बड़ा मार्केट है, वहाँ पर भी प्राइसिंग जो है वो अभी ठीक-ठाक चल रही है। प्रेशर ऑन प्राइसिंग जो था दो साल पहले, वो धीरे-धीरे घट रहा है। तो इसकी वजह से एक्सपोर्ट ग्रोथ अच्छा होगा 10 से 12% और डोमेस्टिक मार्केट में वो तो स्टेडी चल रहा है, 7 से 9% के रेट पे चलेगा। पिछले साल कुछ मानसून इरेटिक होने से थोड़ा दबाव आया था डोमेस्टिक डिमांड में, बट इस साल आई थिंक अब तक जो जैसे ट्रेंड चल रहा है वो ठीक-ठाक 7 से 9% ग्रोथ आना चाहिए।
जी, तो अनुज सर, ये लगभग पिछले साल जैसा ही है, बल्कि एक रेंज है आपकी, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ रहा उसमें,
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
राइट।
राइट।
और डोमेस्टिक का ग्रोथ भी एक रेंज में आ रहा है, कोई बहुत बड़ा चेंज उसमें नहीं हो रहा है।
ये मार्केट काफी स्टेबलाइज्ड मार्केट है, बट इम्पोर्टेंट चीज ये है प्रॉफिटेबिलिटी में सुधार आ रहा है। वो हम मैं बाद में इस, इस पे बात करूँगा और क्यों आ रहा है ये भी बताऊँगा।
बताइए सर, अभी बताइए। जी
अच्छा, टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री तक रॉ मटेरियल जो चाइना से आ रहा था उसमें आ, हमने काफी इंक्रीज देखा था। पिछले दो साल से वो कम हो रहा है। और दूसरी बात यह है जो हम एक्सपोर्ट्स कर रहे हैं वो इंक्रीज हो रहा है और US which is our biggest market for exports, वहाँ प्राइसिंग प्रेशर थोड़ा कम हो रहा है due to shortages of drugs. तो ये दो वजह के से हमारा प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ रहा है। पिछले साल करीबन एक परसेंट बढ़ा था सब ऑपरेटिंग प्रॉफिट। इस साल भी हम सोच हमारा अनुमान है कि Seventy to eighty bips increase हो जाएगा प्रॉफिटेबिलिटी में।
जी, तो आ, आपकी रिपोर्ट कहती है कि लगभग आधी कंपनियों का आपने एक सर्वे किया है, तो बहुत बड़ा साइज है जिसको आपने कैप्चर किया है।
हाँ जी। हाँ जी।
ये जो चाइना में आप करें कि अब प्राइसिंग इंप्रूव हो रही है, मतलब हमारे फेवर में, वो क्यों पहले से अब में क्या फ़र्क आया है? क्या ओवर सप्लाई थी अब वो रिड्यूस हो रही है, या कैसे अंतर आया है?
चाइना में हमेशा ओवर सप्लाई रहा है। अब क्या हो रहा है, क्योंकि यूएस और यूरोप कम ले रहे हैं चाइना से, उनकी प्राइसिंग और कम हो रही है और चाइना के डोमेस्टिक मार्केट उतना डिमांड है नहीं, तो उसकी वजह से प्राइस प्राइस ऑफ इनपुट्स वो कम हो रहा है।
ओके।
और पहले दो साल पहले कुछ सप्लाई चेन इश्यूज भी थे, फ्रेट कॉस्ट वगैरह बढ़ गया था, अब वो सेटल हो गया है।
ओके, तो चाइना से कम ले रहे हैं प्लस फ्रेट कॉस्ट में भी इम्प्रूवमेंट है। एक चीज़ बताइए सर कि क्या ये सोचना ठीक है कि यूएस का जो मार्केट जो हाईली रेगुलेटेड है वहाँ पे बॉटम आउट हो गई है प्राइसिंग, इसलिए हमें घर हमारी घरेलू कंपनियों को जो वहाँ ज़्यादा कारोबार कर रहे हैं उनको फ़ायदा होगा pricing in terms of regulated market in US?
देखिए, बॉटम आउट हुआ नहीं है, बट हम ये कर सकते हैं जो प्राइसिंग हर साल डबल डिजिट में गिर रही थी वो अभी मिड सिंगल डिजिट में आ गया।
हाँ।
अभी भी गिर रही है, बट जो प्रेशर था डबल डिजिट गिरने का वो अभी सिंगल डिजिट हो गया है।
हम्म। ये कब तक सर बॉटम आउट होगा, कब तक रुकेगा ये गिरावट?
ये जो सी ये तो चलेगा, हर साल चलेगा, बट अब क्या कर रहे हैं Indian players, they are going in for higher higher better molecules, more advanced molecules.
हम्म।
इसकी वजह से उनकी प्रोडक्ट का वैल्यू बढ़ेगा और फिर प्रॉफिटेबिलिटी जारी रहेगी। जेनरिक्स में प्राइसिंग प्रेशर तो चलेगा, ये कम होने वाला।
ये भी लग, समय लगेगा इसमें भी, साल छः महीने और लगेगा नॉर्मलाइज होने में।
हाँ जी, हाँ जी। और अभी काफी नए प्रोडक्ट भी आ रहे हैं, तो उन नए प्रोडक्ट में उतना प्राइसिंग प्रेशर होएगा नहीं यूएस मार्केट में।
ओके सेठी सर, एक चीज़ और समझाइए, हमने चाइना प्लस वन बहुत सुना और उसमें अलग अलग सेक्टर्स की बातें सुन रहे थे, क्या फार्मा में ये एक्चुअली हो रहा है?
हाँ जी।
अगर यूएस कम ले रहा है तो क्या हमसे फ़ायदा ले रहा है वो?
हाँ हाँ जी, आप अगर कॉन्ट्रैक्ट आउटसोर्सिंग भी देखिए या सीडीएमओ के काफी बातचीत चल रही है। uh, हमारा ये मानना है कि 2030 तक, यहाँ से मतलब पाँच छह साल तक ये इंडस्ट्री डबल डिजिट में ग्रो करेगी। एक कारण है चाइना प्लस वन स्ट्रैटेजी, क्योंकि काफी ग्लोबल प्लेयर्स जो है उनका रिसर्च बेस चाइना में हुआ करता था, थोड़ा शिफ्ट हो रहा है इंडिया के इंडिया के यहाँ, because we also as cost competitive and quality issues इधर बढ़े हैं, मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज हमने बढ़ा दी है, स्किल्ड लेबर अवेलेबल है और टेक्नोलॉजी भी अवेलेबल है, तो इससे हमारा काफी फायदा हो रहा है। और काफी कंपनी आप देखें तो सी आर ओ या सी डी एम ओ सेपरेट कंपनीज खोल रहे हैं, उसमें काफी इन्वेस्टमेंट भी आ रहा है, काफी जापानीज प्लेयर भी इंटरेस्टेड है इन्वेस्ट इन्वेस्ट करने के लिए इन कंपनियों में।
हम्म ओके सेठी सर, एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात आपने कही, ये चाइना प्लस वन वाली थोड़ी सी हमको और समझना है। हमने देखा कि जो बॉलपार्क नंबर था एक्सपोर्ट का, वो इनफैक्ट टोटलिटी में चाइना का और बढ़ा है, <clears throat> दो परसेंट करीब इंक्रीज हुआ है।
हम्म।
तो जो हम लोग बहुत समझते थे पहले कि चाइना प्लस वन की स्टोरी प्ले हो रही है, actually China plus one is equal to China हो गया है।
हम्म।
लेकिन फार्मा की स्टोरी थोड़ी डिफरेंट आप बता रहे हैं, तो क्या ये मानना चाहिए कि जो दूसरी चीज़ों पे चाइना ने बहुत फोकस बना रखा है इस समय, वहां तो भले ही China plus one is equal to China की स्टोरी चल रही है, लेकिन फार्मा में ये एज हमको मिल रहा है, ऐसा है क्या?
हम्म। हम्म। यस सर, बिकॉज आप देखें दुनिया में दो ही देश हैं जो फार्मा में काफी माहिर है, एक चाइना है और इंडिया है। तो जो मूविंग अवे फ्रॉम चाइना जो हो रहा है, अवे फ्रॉम चाइना, वो बेनिफिट इंडिया को मिल रहा है क्लियरली फार्मा में। एंड फार्मा में हम काफी एस्टेब्लिश है, हमारी इंडस्ट्री काफी पुरानी है, it's not a new industry, तो वो बेनिफिट सीधा आ रहा है। एक चीज और मैं कहना चाहता हूँ, जो अभी रिसेंटली एक दो दिन पहले यूएस बायोसिक्योर एक्ट पास हुआ है यूएस में, that is also a move to move away increasingly from China.
हम्म।
तो ये अपॉर्चुनिटीज भी इंडियन कंपनीज को आ सकती है। और ये स्पेशलाइज्ड स्पेशलाइज्ड सर्विस के लिए होंगे, जिसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी लगेगा बट प्रॉफिट भी ज़्यादा है।
ओके, और हमारी और हमारी कंपनियां सर इसके लिए तैयार हैं फ़ायदा उठाने के लिए?
बिल्कुल तैयार है।
ये आपके सर्वे में आया कि they are ready to opportunity?
Right right.
Okay, अब थोड़ा सा डोमेस्टिक मार्केट समझाइए मुझे, क्योंकि अपना ये फार्मा का जो बाज़ार है वो बहुत ही बड़ा है और अलग अलग सेगमेंट में कुछ तो सिर्फ प्लेटफॉर्म कंपनीज हैं, कुछ रिसर्च भी कर रही हैं, कुछ फाइनल प्रोडक्ट्स भी बना रही हैं।
हाँ जी।
किस किस तरह की कंपनियों को ज़्यादा फ़ायदा मिल रहा है ऑपरेटिंग लेवरेज के सेंस में, और उनकी बैलेंस शीट कैसी है इस समय?
राइट। हाँ, देखो सारे कंपनियों का फायदा हो रहा है because of the demand which is है दोनों डोमेस्टिक एंड एक्सपोर्ट्स में भी। अगर आप एक्टिव इंग्रेडिएंट कंपनीज को देखें, उनका प्रॉफिटेबिलिटी सबसे ज़्यादा है, पच्चीस तीस परसेंट सब कई कंपनी का ऊपर भी है, बट इनमें इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होता है एपीआईज में, और ये इंक्रीजिंगली इंपोर्ट सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट भी बन रहा है। अगर आप जेनरिक्स को जाएं, जेनरिक्स की तरफ जाएं तो it is largely export driven, and जो अभी यूरोप और यूएस में हो रहा है, हमने बातचीत करी है, उससे फायदा हो रहा है कंपनियों को। जो डोमेस्टिक फोकस कंपनी है और उनका एक्सपोर्ट काफी कम है, वहाँ हम देख रहे हैं कि वॉल्यूम ग्रोथ कम हो रहा है, बट वो क्या कर रहे हैं, फोकस ऑन कॉस्ट कर रहे हैं और उस और दूसरे ज्योग्राफी डोमेस्टिकली दूसरे मार्केट्स में एक्सपेंड कर रहे हैं, उसकी वजह से ग्रोथ आ रहा है। बट उनका ग्रोथ थोड़ा स्लो है compare to players who are also into exports और who are into APIs.
बट प्रॉफिटेबिलिटी देखें तो सबका प्रॉफिटेबिलिटी अच्छा अच्छा जा रहा है और इस साल भी और बढ़ने की आशंका है।
अनुज जी, ये डोमेस्टिक फार्मा के वॉल्यूम क्यों गिर रहा है? कंपटीशन ज़्यादा है क्या?
मार्केट काफी मैच्योर, काफी मार्केट काफी मैच्योर है सर इधर, और इधर एवरी ईयर थोड़ा द नेशनल ड्रग पॉलिसी है, एनएलईपी है, उनके दे आल्सो थोड़ा प्राइस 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 इंक्रीज भी होता है।
हाँ। हाँ,
तो
तो एन एनएलईपी इम्पैक्ट कर रही है एक्चुअली
थोड़े ड्रग्स को सर।
ओके, कुछ ड्रग्स को। सर दो चीज़ें और समझाइए, एक तो मार्जिन में किस तरह के सुधार आप देखेंगे और साथ ही ये जो क्रेडिट प्रोफाइल है वो कैसी है?
हाँ, अब कमिंग टू दैट, हमने बोला, मैंने बोला था कि मार्जिन में लास्ट ईयर हमने सौ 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 बेसिस पॉइंट या एक परसेंट इम्प्रूवमेंट देखा था।
हम्म हम्म
इस साल भी हम सत्तर से अस्सी बेसिस पॉइंट इम्प्रूवमेंट देख सकते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट में। अगर हम बैलेंस शीट की तरफ जाएं तो balance sheets of Indian pharma are probably the strongest ever in the last twenty years.
हम्म
और इसलिए हम देख रहे हैं all players are looking at opportunities कि कैसे uh, इसका फायदा उठाएं, are there brands available.
हम्म
तो there is also increasing merger and acquisition trend जो uh, देखने को आया है।
हम्म हम्म
एंड बैलेंस शीट स्ट्रांग है, so this is not hampering the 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 credit quality of the pharma companies. तो ये ट्रेंड भी देखने को आया काफी देर के बाद के फार्मा कंपनीज फिर से एक्विजिशंस के के पीछे आई थिंक जा रहे हैं। और इस बार देख रहे हैं कि मोस्टली ब्रांड्स ही ब्रांड्स ही खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, पूरी कंपनियां नहीं जा रही।
हम्म ओके, तो सेठी सर मुझे ये समझ में आया पूरी बातचीत से हम लोगों के कि 8 से 10 परसेंट की Growth होगी, एक्सपोर्ट Growth 10 से 12-13 परसेंट तक हो सकती है, मार्जिन इंप्रूव होंगे, चाइना प्लस वन का फ़ायदा मिल रहा है और चाइना से जो बहुत ज़्यादा ओवर सप्लाई थी वो थोड़ी रिस्ट्रिक्ट हुई है, तो रॉ मटेरियल की प्राइसिंग भी ठीक हो रही है और यूएस में प्राइसिंग अभी स्टेबल नहीं हुई है, जो पहले बहुत ज़्यादा गिर रही थी अब वो कम गिर रही है।
हाँ जी, हाँ जी,
Right sir?
राइट। चाइना में, चाइना से सर हम इंपोर्ट्स तो कर रहे हैं, बट वो प्राइसिंग प्रेशर जो था पहले, ऊंचे प्राइस थे, वो गिर गए हैं।
हम्म हम्म
तो वॉल्यूम तो आ रहा है चाइना से, थोड़ा इंपोर्ट सब्स्टिट्यूट भी हो रहा है।
हम्म hmm
We can not completely you know अभी अभी चाइना से इंपोर्ट डिपेंडेंस कम करने में और तीन पाँच साल लगेंगे हमको,
हम्म
बट लोअर प्राइसेस का फायदा हमको मिल रहा है तो इनपुट पे।
लोअर प्राइसेस का हमें फ़ायदा मिल रहा है। सेठी सर, बहुत ही शानदार चर्चा थी और बहुत अच्छी बातचीत हुई फार्मा सेक्टर को समझने के लिए कि इस समय देश की स्थिति क्या है। सर बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ जुड़ने के लिए और ये बातचीत करने के लिए।
धन्यवाद,
तो ये थे अनुज सेठी सर जो हमें पूरा समझाया उन्होंने कि फार्मा सेक्टर में इस समय क्या है, और ये सर्वे बहुत बड़ा था, बहुत रिप्रेजेंटेटिव है, आधे से ज़्यादा कंपनियों के बीच में सर्वे किया गया था।
धन्यवाद।
तो अमेरिका में क्या हो रहा है, यूरोप में क्या हो रहा है।
बता दें कि MoneyControl पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को MoneyControl की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।